इस टेलीविजन स्टार ने Karan Johar के लिए कह दिया कि फिल्में बनाओ वहीं तक ठीक है, bigg boss के होस्ट बनने की कोशिश मत करो, सलमान खान बनने की कोशिश मत करो। इस एक्टर ने Karan Johar को कहा वो सब जो लोग कहने से करण को डरते हैं। क्या ये एक्टर बहुत ज्यादा खुन्नस के साथ बैठे हुए थे Karan Johar के खिलाफ जो दिव्या अग्रवाल के बहाने निकली है? आखिर क्या है ये पूरी खबर, चलिए जानते हैं इस वीडियो के अंदर। Hello, this is Lisa Gangwani. Divya Agarwal के पीछे ऐसा लगता है जैसे Karan Johar हाथ धोकर पड़ गए हैं और उसके लिए जो है करण के पीछे पड़ गए हैं हाथ धोकर Suyyash Rai. जी हाँ, Suyyash Rai जो कि केशवर मर्चेंट के हस्बैंड है और खुद bigg boss 9 का हिस्सा रह चुके हैं as a contestant and he was really loved on the show. उनको जो है Karan Johar पर आया है जमकर गुस्सा। उन्होंने यहाँ पर इतना तक कह दिया है कि करण आप फिल्में बनाएं वहीं तक ठीक है, bigg boss ott के होस्ट बनने की या bigg boss के होस्ट बनने की कोशिश मत करें because you are terribly failing at it. आप तो लोगों की बात तक नहीं सुन रहे हैं and don't you dare point that finger at Divya. बता दें आपको कि Karan Johar और दिव्या के बीच में एक आर्ग्यूमेंट होती हुई देखी गई थी, जहां पर करण पहले दिव्या को बोलने की, अ, जब, अ, जो है समय नहीं दे रहे थे तो Divya got really rude with Karan और उनका जो है तो थोड़ा सा टोन रूड हो गया था, जिसके बाद करण ने कहा था don't you dare to pick that tone with me, मैं तुम्हारे साथ bigg boss के अंदर नहीं हूं तो मेरे साथ bigg boss खे-, अ, खेलने की कोशिश नहीं करना, with a pointed finger at her. जिसके बाद Suyyash Rai को आया है बहुत गुस्सा कि आप पहले तो कंटेस्टेंट्स को बोलने की मौका ही नहीं दे रहे हैं, सिर्फ एक ही कंटेस्टेंट को बोलने का मौका मिल रहा है and the rest contestants work as per you से, और उसके बाद आप दिव्या को उंगली दिखाकर चुप करवा रहे हैं। आप होस्ट हैं, होस्ट और, अ, जो कंटेस्टेंट का लेवल होता है वो सेम होता है, होस्ट को कंटेस्टेंट की बातें सुननी होती हैं and here you are trying to overpower Divya. तो भाई यहाँ पर इस चीज की वजह से सुयश को आया है बहुत गुस्सा कि Karan Johar पे उन्होंने अपना इस तरीके से गुस्सा उतारा है, जिसके लिए आप सभी लोगों का क्या कहना है जल्दी से लिख दीजिए कमेंट सेक्शन में। बाकी हमारे चैनल के साथ जुड़े रहिए और भी खबरें हैं ऐसे ही लगातार आप तक पहुंचाते रहेंगे।